नमस्कार आप सभी लोगों को, स्वागत है आप लोगों का आज की क्लास में। हम जिसमें कैपिटल और Currencies के बारे में जानेंगे। मेरा नाम है आलोक और आप ये कक्षाएं ले रहे हैं JSSC EDUCATION पर।
उससे पहले आप हमारे ऐप में जा सकते हैं और वहाँ पे हमारे जितने भी इंडिविजुअल कोर्सेस हैं, प्रीवियस सीरीज़ है, टेस्ट सीरीज़ हैं, क्वेश्चंस हैं, ये सब आप जाकर ऐप में आप रिसर्च कर सकते हैं।
आप ये जो पूरा वर्ल्ड का जो मैप देख रहे हैं, यहाँ पर एक मोटा मोटी आप ये आइडिया लगा लीजिए कि ये वाली जो एरिया है वो कहाँ पे लोकेटेड है। तो आप देखेंगे कि अगर डायरेक्शंस की बात करें तो ये एरिया हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट। अब आप देखेंगे कि ये जो एरिया है जो ग्रीन कलर से मार्क किया गया है, ये अगर ये वाला एशिया है तो एशिया में ये किस तरफ सिचुएटेड है, साउथ एशिया में। आप एक एक करके इसको समझते चलें, आपको आसानी से दो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। एक तो आपका ग्रुप एक क्लियर हो जाएगा, जो ग्रुप आप समझ जाएंगे लास्ट में, और फिर करेंसी और कैपिटल्स भी क्लियर हो जाएंगे। इसी तरह ग्रुप कर करके हम याद करेंगे, पूरे वर्ल्ड का हमें या, आसानी से याद हो जाएगा। तो देखिए ये जो ग्रीन कलर में आपको ये वाला जो एरिया दिख रहा है, इसमें बहुत सारे Countries एक साथ आ गए हैं। अब हम इसको ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं इसमें से कौन-कौन से Countries आ गए हैं। देखिए यहाँ पे कुछ Countries के नाम आपको दिखाई दे रहे होंगे। सबसे पहला मालदीव्स, श्रीलंका, इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश। ये जहाँ जहाँ पर स्टार लगाया गया है आपको दिख आपको दिख रहा होगा। इन्हीं का नाम मैंने क्यों लिया सबसे पहले, तो आप अभी समझ जाएंगे। सबसे पहले हम चलते हैं नीचे की तरफ से, अगर समुद्र की तरफ से चलें तो हम पाते हैं वहाँ पर सबसे पहले क्या है, मालदीव्स है। या मालदीव्स की अगर बात की जाए तो मालदीव्स का अगर कैपिटल हम लोग देखें तो मालदीव्स की कैपिटल है माले। आप याद रखेंगे मेल माले, जैसे भी आप याद रखें इसको आसानी से याद हो जाएगा। मालदीव्स से हम याद करते हुए चलेंगे। मालदीव्स का कैपिटल हो गया माले और इसकी करेंसी होगी एमआरएफ। एमआरएफ कैसे, मालदीवियंस रुफिया, इस तरह से लिखा जाएगा। ये मालदीवियन रुफ, रुफिया नाम से आएगा इसका करेंसी। तो आपको मालदीव्स का कैपिटल याद कीजिए, मालदीव्स का कैपिटल माले और आपका करेंसी हो गया रुफिया। मालदीव्स क्यों फेमस है? मालदीव्स टूरिस्ट प्लेस के लिए फेमस है। यहाँ पर समुद्र का पानी बहुत शांत है। यहाँ पर आपका हिंद महासागर है, हिंद महासागर का पानी बहुत शांत है और आप देखेंगे ये इस तरह से ऐसे हट बना दिया गया है गोल शेप में। आप इस तरह से आते हैं, यहाँ लोग छुट्टियाँ बिताने आते हैं, टूरिस्ट का हब है मालदीव्स। और मालदीव्स में जो मेन आपका आजीविका का स्रोत है वो आपका टूरिज़्म है। यहाँ पर मालदीवियन रुफिया चलता है।
मालदीव्स की कैपिटल आपकी हो गई माले और करेंसी हो गया मालदीवियन रुपया। उसके बाद हम यहाँ से फिर ऊपर की तरफ चलेंगे तो हमें कौन सी कंट्री मिलेगी? श्रीलंका। श्रीलंका के बारे में हम कुछ कुछ जानते हैं। ये वाली कंट्री आपकी श्रीलंका हो गई और ये उसका मैप हो गया है। यहाँ पे आप देख पाएंगे श्रीलंका की जो राजधानी है वो यहाँ पर है, यहाँ सिचुएटेड है, आप देख सकते हैं श्री जयवर्धनपुरे कोट्टे, ये उसकी राजधानी है, आप देखेंगे। और ये वाला जो एरिया है, ये वाला एरिया अगर आप देख पाएंगे, ये वाला जो एरिया आप देख रहे हैं ये जाफना का एरिया है, जिसे जाफना कहा जाता है। यहाँ पर एक आप पाएंगे कि यहाँ पर रेंज ऑफ हिल्स है, यहाँ पर एक पास है जिसे एलिफेंटा पास कहा जाता है। क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि एलिफेंटा पास कहाँ पर स्थित है, तो ये श्रीलंका में है। यहाँ पर पॉइंट पेड्रो, पॉइंट पेड्रो कहाँ पर स्थित है, तो पॉइंट पेड्रो आपको तुरंत याद आ जाना चाहिए कि श्रीलंका में। श्रीलंका का कैपिटल श्री जयवर्धनपुरे कोट्टे। और श्रीलंका की अगर करेंसी की बात की जाए श्रीलंकन रुपी, याद रखेंगे आप। कैपिटल क्या हो गया? श्री जयवर्धनपुरे कोट्टे, और आपकी करेंसी हो गई श्रीलंक श्रीलंकन रुपी। ये वाला आप याद करेंगे जरूर। ये जाफना, जाफना वाला एरिया ही है जिसमें कि एलटीटी की समस्या आ गई थी। एलटीटी का नाम आपने सुना होगा, लिट्टे, लिट्टे की समस्या आई थी, जिसके कारण ये वाला जो हम्बनटोटा बंदरगाह है, यहाँ पर आप देख पाएंगे, ये हम्बनटोटा बंदरगाह काफ़ी विवादित रहा था उस समय, उसके बारे में एक सेपरेट बता देंगे कभी। इसके बाद इससे ऊपर जब चलेंगे तो यहाँ पर कहाँ पहुँचेंगे हम लोग? इंडिया में पहुँचेंगे। इंडिया के, इंडिया का कैपिटल न्यू दिल्ली और currency INR, Indian national rupee. Clear है आपको? उसके बाद यहाँ से जब ऊपर की तरफ चलेंगे हम तो यहाँ पहुँच जाएंगे पाकिस्तान में। पाकिस्तान से भी क्वेश्चन पूछता है इसका कैपिटल और इसके शहरों के बारे में हम समझते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान की अगर राजधानी की बात की जाए तो यहाँ है इस्लामाबाद, ये आप देख सकते हैं। और ये हमारे कंट्री की बाउंड्री है जो हम मानते चले आ रहे हैं, और ये है भी, ये हमारा ही है। और यहाँ से जो आप देख रहे हैं ये जो ये वाली रेखा, ये लाइन ऑफ कंट्रोल है। ये वाला जो एरिया है ये पीओके है, ये पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, ये ले लिया गया है। यहाँ पर है इस्लामाबाद, यहाँ पर है लाहौर, ये आप देख पाएंगे एकदम सटा हुआ है, यह पंजाब का एरिया है। यहाँ पर है मुल्तान। मुल्तान में वीरेंद्र सहवाग ने आपका 300 रन से ज़्यादा स्कोर किया था, इसीलिए उन्हें मुल्तान का सुल्तान भी कहा जाने लगा था।
पेशावर के पास यहाँ पर एक शहर है एबोटाबाद, यहीं पर यूनिवर्सिटी है जो कही जाती है Takshashila university. Exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर बंदरगाह की बात करें तो यहाँ पर है कराची बंदरगाह और इस जगह पर है ग्वादर बंदरगाह। ये दोनों बंदरगाह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यही बंदरगाह से यहाँ पर एक सड़क बनाई गई है, CPEC सड़क, जो POK से होते हुए यहाँ तक गई है। पाकिस्तान की जो कैपिटल है वो आपने इस्लामाबाद देख लिया। इस्लामाबाद के बाद इसकी करेंसी है PKR, यानी कि पाकिस्तानी रुपी। दिखता कुछ इस तरह से है, ये है पाकिस्तानी रुपी। याद रखेंगे आप, पाकिस्तान की करेंसी पाकिस्तानी रुपी। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, जो हमारा एक अगला कंट्री है वो है अफ़गानिस्तान। अफ़गानिस्तान के बारे में हम जानते हैं कि यहाँ पर है काबुल। अफ़गानिस्तान के कैपिटल है काबुल, ये वाला शहर यहाँ पे आप देख पाएंगे, यही है अफ़गानिस्तान का काबुल। और यहाँ पर है बामियान। बामियान ये वाला शहर आप देख रहे हैं, यहीं पर महात्मा बुद्ध की सबसे बड़ी मूर्ति पहाड़ों को काट कर बनाई गई थी, जिसे मारकर गिरा दिया गया आतंकवादी संगठनों के द्वारा। इसी के कारण एक समस्या उत्पन्न हो गई थी जो मैं आगे बताता हूँ। आप सिर्फ ध्यान रखेंगे कि बामियान में एक महात्मा बुद्ध की बहुत सबसे बड़ी मूर्ति हुआ करती थी, जिसे यहाँ के आतंकवादियों ने मारकर गिरा दिया था, जिसके चलते एक समस्या उत्पन्न हो गई है जो अभी भी चल रही है। ये कांधार वाला एरिया है, यहाँ पर आप देख पाएंगे काबुल कांधार का नाम आपने सुना होगा, हिस्ट्री में इसका नाम बहुत ज़्यादा आता है। तो अफगानिस्तान की कैपिटल की बात की जाए तो अफगानिस्तान का कैपिटल है काबुल और इसकी करेंसी है अफगानी, अफगान अफगानी, याद हो जाएगा। अफगान अफगानिस्तान का कैपिटल काबुल और अफगानिस्तान की करेंसी अफगानी। नेक्स्ट है, अब इधर से चलते हुए फिर वापस इधर आते हैं। यहाँ आने के बाद पाएंगे नेपाल। यहाँ नेपाल में हम चले, नेपाल में देखते हैं तो नेपाल की कैपिटल क्या है, काठमांडू, जिसका लोकेशन ये है, ये काठमांडू की लोकेशन। नेपाल की कैपिटल काठमांडू और नेपाल की करेंसी NPR। ये रुपया जो यहाँ लिखा गया है यही इसकी करेंसी है, रुपया, ठीक है। नेपालीज रुपी कहा जाता है इसको, लेकिन ये रुपया करके इस तरह का लिखा जाता है, आप ध्यान रखेंगे। नेपाल के बारे में एक और चीज़, ये जो आप पीक देख रहे हैं ये कौन सा पीक है, सागर माथा। सागर माथा को क्या कहा जाता है, क्या कहते हैं, माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट कहाँ सिचुएटेड है, आपका नेपाल में सिचुएटेड है। नेपाल के बारे में आप समझ गए।
नेपाल से जब हम बगल में चलते हैं, नेपाल की क्या हो गई कैपिटल? काठमांडू और एनपीआर। उसके बाद बगल में आते हैं तो हमें दिखाई देता है भूटान। भूटान की राजधानी यहाँ पर है थिम्पू। यहाँ आप देख पाएंगे ये है थिम्पू, ये इसकी राजधानी, यहाँ इसका लोकेशन है। आप ये लोकेशन थोड़ा दिमाग में फिट करते हुए चलेंगे ताकि आपको आसानी से समझ आए कि अगर कोई थिम्पू बोल रहा है या भूटान बोल रहा है तो आपको ये लोकेशन समझ आए कि अगर भूटान कोई कह रहा है तो इस जगह पे नहीं है, इस जगह पे है, या इस जगह पे नहीं है, इस जगह पे है। तो ये आपको एक मोटा मोटी दिमाग में पिक्चर क्लियर हो जाना चाहिए कि कौन सी जगह कहाँ पर स्थित है। तो आपका भूटान का जो कैपिटल हो गया वो हो गया थिम्पू, और इसकी जो करेंसी हो जाती है वो है भूटानीज एनगुल्ट्रम। ये आप करेंसी देख पाएंगे। भूटान की राजधानी आपकी थिम्पू और इसकी जो करेंसी हो गई वो एनगुल्ट्रम या गुल्ट्रम करके पढ़ेंगे इसे। भूटान के साथ हमारे संबंध बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और हमने यहाँ पर चार बांध बनाने के लिए करार किया है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो हम पाएंगे यहाँ पर कंट्री है जिसका नाम है ये वाली कंट्री बांग्लादेश। यहाँ पर आप देखेंगे ये है बांग्लादेश। बांग्लादेश पहले सबसे पहले ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था। इसे 1971 में जो इंडो पाक वॉर हुआ है उसके बाद ये लिबरेट हो गया। लिबरेट मतलब इसके बाद ये अलग कंट्री घोषित हो गया। तो ये हो गया आपका बांग्लादेश। बांग्लादेश की राजधानी की अगर बात की जाए तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और इसकी करेंसी है टाका, टका जिसे बोलेंगे। तो ढाका और टका आपको याद करने में आसानी होगी, ढाका और टका। ये देखिए ये है बांग्लादेश। बांग्लादेश में अगर हम देखते हैं तो बांग्लादेश में आपका ढाका इस जगह पे स्थित है, ये वाली लोकेशन है। आप देखिए यहाँ मैप में ढाका यहाँ है। बांग्लादेश की करेंसी ये है टका, ध्यान रखेंगे ढाका और टका। तो ये फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। सबसे पहले मालदीव्स आता है जो यहाँ पर स्थित है। मालदीव्स की कैपिटल क्या हो गई? माले, और इसकी करेंसी हो गई एमआरएफ। श्रीलंका की कैपिटल श्री जयवर्धनपुर कोट्टे या श्री जयवर्धनपुरम अगर सिर्फ बोलते हैं तो भी चलेगा, और श्रीलंकन रुपीज़। इंडिया की कैपिटल न्यू दिल्ली और इसकी क्या करेंसी हो गई आईएनआर इंडियन रुपी। पाकिस्तान की करेंसी हो गई पीकेआर और इसकी जो राजधानी है वो इस्लामाबाद। अफगानिस्तान काबुल और इसकी करेंसी अफगानी। उसके बाद अगर नेपाल की तरफ बढ़ें तो नेपाल, नेपाल का आपका क्या हो गया? काठमांडू।
और इसकी करेंसी हो गई रुपया या नेपाली रुपी एनपीआर। उस तरह भूटान थिम्पू और इसकी जो करेंसी हो गई वो एनगुल्ट्रम या गुल्ट्रम। इसके बाद बांग्लादेश ढाका या टका। क्लियर है? अब ये, ये ग्रुप तो आपने पढ़ लिया। अब ये ग्रुप जो है वो ये ग्रुप क्या दिखलाता है? ये ग्रुप जो आठ Countries आपने पढ़े, ये जो आठ Countries हैं वो क्या हैं? सार्क Countries हैं। ये सार्क मेंबर्स है। आपस में इन्होंने रीजनल कॉपरेशन के लिए एक ग्रुप बना लिया है जिसे बोला जाता है सार्क नेशंस। ये सार्क हैं। सार्क में मैंने आपको शुरू में बताया कि ये साउथ एशिया, साउथ एशिया में आपका आठ Countries आ गए। आठ Countries कौन कौन से हो गए? एक एक लाइन में लिखिए, मालदीव्स, श्रीलंका, इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। मालदीव, श्रीलंका, इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश। ठीक है, इन्होंने आपस में एक ग्रुप बनाया और ग्रुप का नाम रख दिया सार्क। इसका फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation. अभी आपको समझ में आ गया होगा क्यों साउथ एशियन, क्योंकि ये साउथ एशिया में लाई करते हैं और आपस में इन्होंने रीजनल कोऑपरेशन के लिए एक ग्रुप बना रखा है। ये सबसे पहले सार्क चार्टर के द्वारा 8 दिसंबर 1985 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी, इसकी स्थापना की गई थी। और सबसे पहली जो बैठक हुई थी वो कोलंबो में हुई थी 1981 में। सबसे पहले इसके सेवन फाउंडर मेंबर थे और अभी इसके मेंबर आठ हैं। अफगानिस्तान जो है सबसे न्यूएस्ट मेंबर बना है सार्क का 2005 में। हेडक्वार्टर्स कहाँ है? हेडक्वार्टर और सेक्रेटेरिएट है काठमांडू, नेपाल में। नेपाल की लोकेशन याद करिए आप यहाँ पे है। और नेपाल की करेंसी आप बताइए, नेपाली रुपया, एनपीआर। क्लियर है? भूटान में अभी जो सबसे ज़्यादा न्यूज़ में है वो है खोलोंगचू प्रोजेक्ट को लेकर। यहाँ पर ये पहले से चार प्रोजेक्ट हैं, उसके कंटिन्यूएशन में ये प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है। ये आप इसकी तस्वीर देख पाएंगे, ये अंडर कंस्ट्रक्शन है भूटान में जो हम बना रहे हैं। और ये जो स्टेटमेंट है वो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा दिया गया था। इसके पहले Chukha dam, Kurichu, Tala and Magdhechu project जो वहाँ पे पहले से ही चल रहे हैं, ये सारे प्रोजेक्ट्स वहाँ पर काम हो रहे हैं। क्लियर है? तो आज हमने एक ग्रुप बनाकर तो आज हमने एक ग्रुप बनाकर इसको सबको याद करने की कोशिश की, Countries और Currencies, और साथ में हमने सार्क नेशंस के बारे में भी जाना। तो so thank you for watching this class, keep learning and stay motivated.